Welcome to Kumar printer. दोस्तों, ये वीडियो हेड क्लीनिंग से रिलेटेड है। तो अगर आपको पता है कि एप्सन की हेड क्लीनिंग कैसे होती है किसी भी मॉडल का, तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, और जिन्हें नहीं पता है वो देख सकते हैं, क्योंकि मुझे किसी ने बोला बनाने के लिए तो मैं बना रहा हूँ। सबसे पहले आपको स्टार्ट में आना है, उसके बाद आप डिवाइस एंड प्रिंटर्स में आइए, फिर आपका जो प्रिंटर मॉडल है उसको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपके जितने भी प्रिंटर्स रहेंगे सब शो करेंगे डिवाइस एंड प्रिंटर में। विंडोज़ सेवन में थोड़ा सा डिले लोड होता है सारा प्रिंटर। ये प्रिंटर है अपना एप्सन का, जो करंटली मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, जिसका एग्जांपल, जो कि एप्सन का L360 है। देखिए, प्रिंटर पे राइट क्लिक करना है और ऊपर से चौथे पांचवें ऑप्शन में आना है प्रिंटिंग प्रीफरेंस में। उसके बाद देखिए यहाँ पे मेंटेनेंस का ऑप्शन आता है, थर्ड नंबर है ऊपर से टैब से। मेंटेनेंस में क्लिक करने के बाद में लेफ्ट साइड में आपको देखिए सेकेंड ऑप्शन है हेड क्लीनिंग, इस पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे हेड क्लीनिंग का प्रोसेस तुरंत चालू हो जाएगा। इसमें डबल लाइट इसलिए जल रही है क्योंकि मैंने पूरा प्रिंटर खोल के रखा है और इसमें स्कैनर यूनिट नहीं लगाया है। तो जब स्कैनर यूनिट काम नहीं करता है या फिर नहीं लगा हुआ होता है तो डबल लाइट इंडिकेट करता है, लेकिन प्रिंटर रेडी रहता है। अगर आप आपके कंप्यूटर में एप्सन स्टेटस मॉनिटर में चेक करेंगे तो प्रिंटर रेडी रहेगा। इसका मतलब ये होगा कि आप स्कैनिंग और फोटोकॉपी नहीं कर सकते हैं, लेकिन प्रिंट आउट आप ले सकते हैं, चाहे फोटो प्रिंटिंग हो, डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग हो, कुछ भी हो। तो अभी ये देखिए दो तीन मिनट का प्रोसेस है पूरा हेड क्लीनिंग, जो कि स्टार्ट हो चुका है। इसमें आपका थोड़ा इंक भी यूज़ होता है क्योंकि इंक फ्लो के थ्रू ही हेड क्लीनिंग होती है। दो तीन मिनट मुश्किल से लगेगा हेड क्लीनिंग में। प्रिंटर आपका ज़ोर ज़ोर से चलेगा, कभी स्लो स्लो चलेगा, कभी आगे कभी पीछे, यही होता है। ये देखिए, ये इनकोडर का डिकोडर का रॉड है पूरा यहाँ से वहाँ तक। इस लाइट पे आप ध्यान मत दीजिए, जो कि मैंने बता दिया आपको कि वो क्यों जल रही है। देखिए आपका प्रोसेस कंप्लीट होने वाला है, बस थोड़ा सा बचा हुआ है।
जैसे ही पूरा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे तुरंत आ जाएगा रेडी करके। फिनिश का ऑप्शन आता है, आपको सिर्फ क्लिक करना है। देखिए ग्रीन लाइट ब्लिंक हो रहा है, मतलब प्रिंटर में कुछ तो काम हो रहा है। अगर वो स्टेबल रहेगा तो प्रिंटर रेडी आ जाता है। देखिए हो गया। अब आप यहाँ पे प्रिंट नोजल पे क्लिक करेंगे तो एक प्रिंट आउट आएगा जिसमें आपको क्वालिटी की आ, मतलब समझ लीजिए कि कैसी क्वालिटी का कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ या नहीं हुआ, उसमें ये पता चलता है। अब देखिए मैंने उस पर क्लिक किया है, पेपर पिकअप किया और ये प्रिंट हो रहा है। इसमें आपका टोटल पेज कितना है वो भी बताता है। ये देखिए प्रिंट आउट। तो ये था छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोग को थोड़ी हेल्प मिलेगी इससे। बहुत बहुत धन्यवाद।